हे वाट्स अप गाईज मेरा नाम है विनीत राखव और आप देख रहे हैं रागवशुक टिप्स अंट्रेक्स गाईज आज इस टूड़े के निरम बात करने वाले हैं पोको एक स्मार्टफोन के बारे में जो की पोको की तरफ से एक ब्रैंड न्यू स्मार्टफोन है यह स्मार्टफोन इंडिया में पिछले हफ्ते लाँच हो चुका है और कमपनी की तरफ से आपको इसमें तीन तरीके की स्टोरेज कन्फिगरेशन देखने मिलते हैं अगर हम इसके की फीचर की बात करें तो यहाप आपको पोको X3 में बहुती बड़ी बैटरी देखने मिल ज करें तो यहां पर आपको क्वैल कॉम का स्नाप्रेगन 732 जी ओक्ता को चिपसेट देखने मिलेगा जिसके साथ आपको एंट्रीन 618 जीप्यू देखने मिल जाएगा मतलब कि आपकी गेमिंग परफॉर्मस एक्दम भैतरीन होने वाली है अगर हम इस फोन की बात करें तो य यहां पर launch हुआ है अगर हम प्राइस की बात करें तो वैसे अगर प्राइस के हम बात कर रहें तो मैं आपको एक चीज़ और बता दूं गाइस पोको एक्स्तरी की आज फ्लिपकार्ट पे सेल होने वाली है अगर आप इसको परचिस करना चाहते हैं तो आप आप जाके इसक इसमें आपको 6GB और 64GB स्टोरेज देखने मिलेगा 6GB RAM 64GB स्टोरेज उसका प्राइज दे सतरह 1,000 रुपर करीब-क्रीब दो ही color में आता है, एक आता है cobalt blue और दूसरा आता है shadow gray, यहाँ पर आपको दो ही तरह के options दिखने मिलें के color में अगर आप flip card से purchase करना चाहते हैं तो आप इसको EMM वगार पर असानी से purchase कर सकते हैं अगर हम Poco X3 की specification वगार की बात करें और थोड़ी details में तो यहाँ पर आपको जो screen देखने मिलेगी उसका size है 6.67 inch का जो की full HD plus display है and resolution भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा देखने मिल जाएगा and इस display की एक खास है है कि यह 120Hz refresh rate के साथ आती है अगर आप gaming के लिए खरीद हो ना यह phone तो बहुत अच्छा smart phone है क्योंकि 120Hz पर gaming एक्तम ऐसी हो जाते है मक्खन की तरह है and यहाँ पर आपको जो poke x3 मिलेगा वो out of the box MIUI tell पर होगा and यहाँ पर आपको android 10 पर इसका base मिलेगा और इसके अंदर MIUI tell पहले सी loaded होगी and इसके अंदर जो processor में आपको बताई देगी इसके अंदर यूज के गया है 618 इसका GPU and up to maximum 8GB LPDDR4X RAM इसके अंदर यूज करेगी है and अगर हम इसके production बगार की बात करें तो यहाँ पर आपको front में Corning Gorilla Glass 5 की production दी गई है and अगर इसके camera बगार की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको back side में Quad rear camera setup देखने हो मिलेगा जो की 64 MP का जिसमें आपको Sony AMX 682 primary sensor देखने हो मिलेगा जिसका focus aperture है 1.73 and यहाँ पर आपको जो दूसरा secondary जो इसका camera है वो है 13 MP का wide angle camera है and जो तीसरा camera है वो है 2 MP का depth sensor and जो 14 camera है वो है 2 MP का macro shooter and अगर हम selfie बगारे की बात करें जो selfie सबस्यादा इंपोर्टन आज की डेट में selfie और वीडियो कॉल्स बगारे के लिए जो front camera इसका वो है 20 MP का जिसका focus aperture है 2.2 and इसमें आपको front camera जो मिलेगा वो punch hole के अंदर देखने मिलेगा punch hole इसका cut out होगा and जो इसकी battery के अगर हम बात करें तो battery के आप चाहते हैं तो यहाँ पर आपको 33 Watt का चार्जिंग देखने मिल जाएगी जो कि आपका phone काफी जली भर देगी तो गाइस बस आज की वीडियो के लेता है अगर आपको यह बोको का X3 smartphone पसंद आता है तो आप इसको directly आज flip card से purchase कर सकते हैं बारा बज़े इसकी sale होने वाली है तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो फ्लीज इससे लाइक करना शेयर करना कमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना जिससे कि वह भी इस phone को देखके आगर उनके मन में आती हो तो वह प्रचेस कर लेंगे बैस अब आप से मिलते हैं पुछने